Namaskar dosto, आज के इस वीडियो में मैं आपको alopecia areata मतलब बालों का एक जगह से पूरी पूरी तरह झड़ जाने की जानकारी दूंगा और कुछ homeopathic medicine बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों alopecia areata क्या होता है। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। दोस्तों इसी तरह से मैं homeopathic medicine related, disease related video लाता रहता हूं, तो सब्सक्राइब करना बेहद ज़रूरी है। तो सबसे पहले जान लेते हैं alopecia areata क्या है। alopecia एक ऐसी स्थिति है जिसमें बाल सामान्य से ज़्यादा झड़ते हैं। alopecia areata में सिर की त्वचा पर बाल जगह-जगह झड़ने लगते हैं। जब बाल झड़ते हैं तो सिर की त्वचा पर गोल आकार के पेचेस पड़ने लगते हैं, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। इस कंडीशन को हम alopecia areata कहते हैं। अब चलते हैं इसके काजेज की तरफ। कौन-कौन से कारण हैं alopecia areata के। alopecia areata यह एक ऑटो इम्यून डिजीज है। दोस्तों ऑटो इम्यून डिजीज में क्या होता है, हमारे शरीर के जो हमारे शरीर की जो इम्यून सिस्टम है, जो रोगों से लड़ने की क्षमता है, वह डि-, डिस्टर्ब होने लगती है। इस कंडीशन में हमारा शरीर अच्छे सेल्स और बैक्टीरिया में डिफरेंशिएट नहीं कर पाता है और ऑटो इम्यून जो सिस्टम है हमारे शरीर में अच्छे सेल्स और बालों को डैमेज, नुकसान करना शुरू कर देता है, जिसके कारण सर के जो बाल हैं वो गोल गोल पेचेस में झड़ने शुरू हो जाते हैं। दोस्तों अब चलते हैं alopecia areata मत के साइन एंड सिम्टम मतलब लक्षण की तरफ। alopecia areata में आमतौर पर जब बाल झड़ते हैं तो सिर की त्वचा में पेचेस पड़ने लगते हैं, मतलब गोल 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 से, मतलब जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं ऐसे बाल झड़ते हैं। हालांकि alopecia की समस्या आँखों, पलकों या दाढ़ी के जगहों पर देखने को मिलती है। इसमें सर के पीछे वाले बाल भी झड़ते हैं। दोस्तों अब चलते हैं homeopathic medicine की तरफ। कौन-कौन सी सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है alopecia areata के लिए? तो सबसे पहली और सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों वो है थूजा। अगर आपको हार्मोनल इनबैलेंस के कारण alopecia areata है, जैसा कि मैंने आपको यह बताया है, यह एक ऑटो इम्यून डिजीज है और थूजा ऑटो इम्यून डिजीज के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। यह ऑटो इम्यून डिजीज को ठीक करती है, साथ ही साथ बालों को यह उगाती भी है। इन सभी कारणों से Thuja 200 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है।
Thuja 200 दो बूंद सुबह सुबह लेना है। दूसरी मेडिसिन है दोस्तों Phosphorus 30। अगर आपके बाल जो हैं वो गुच्छों में, मतलब सिक्के के आकार के जैसे गोल गोल गुच्छों में बाल झड़ते हैं तो Phosphorus 30 बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। Phosphorus 30 दो बूंद सुबह लेना है, दो बूंद शाम को लेना है। अगली मेडिसिन है दोस्तों Acid Phos 30। अगर आपके सिर, भौहें, पलक, बियर्ड के बाल झड़ें तो Acid Phos 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। Acid Phos 30 दो बूंद सुबह लेना है, दो बूंद शाम को लेना है। अगली मेडिसिन है दोस्तों नंबर चौथी मेडिसिन है Flouric Acid. साधारण तौर पर अगर आपके बाल झड़ें तो Flouric Acid 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। दो बूंद सुबह लेना है, दो बूंद शाम को लेना है। दोस्तों नंबर पाँचवीं मेडिसिन है Selenium 200। आँखों की भौहों से मूछ, बियर्ड के बाल झड़ें तो बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है Selenium 200। Selenium 200 दो बूंद सुबह लेना है, दो बूंद को शाम को लेना है। अगली मेडिसिन है दोस्तों Jaborandi mother tincher. अगर आपके सर के बाल पेचेस के रूप में झड़ गए हैं तो Jaborandi mother tincture को उस पर अप्लाई करना है, मतलब लगाना है। दोस्तों एक बार फिर से बता दूं, Thuja 200 दो बूंद सुबह सुबह लेना है, Phosphorus 30 दो बूंद सुबह शाम लेना है, Acid Phos 30 दो बूंद सुबह शाम लेना है, Flouric Acid दो बूंद सुबह शाम लेना है और Jaborandi mother tincture मतलब बालों को लगाना है अफेक्टेड एरिया पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।